राजनीति चीज ऐसी है कि यहाँ कब कौन सा मुद्दा गर्मा जाए कुछ नहीं कहा जा सकता। अब इन तस्वीरों को ही देख लीजिए, जिसे लेकर यूपी में सियासी संग्राम छिड़ा हुआ है। अच्छा खासा कॉलेज की लड़कियां फैशन शो में एंजॉय कर रही थी। Burqa पहनकर उन्होंने समाज को एक संदेश देने की कोशिश की, लेकिन उनका Burqa पहनना मानो बवाल ही ले आया। पहले मौलाना साहब खफा हो गए, फिर सपा नेता बर्क नाराज हो गए। इस मामले ने ऐसा तूल पकड़ा कि अब सियासत शुरू हो गई है। सपा सांसद डॉक्टर शफीकुर्रहमान बर्क के बयान पर बीजेपी सांसद सत्यदेव पचौरी ने पलटवार करते हुए कहा कि वो आज भी बारहवीं सदी में जी रहे हैं। लगता है कि लोगों के मन में कट्टरता के भाव पैदा करके एक सामाजिक विद्वेष पैदा करना चाहते हैं। बीजेपी सांसद ने इसे सस्ती लोकप्रियता वाला बयान करार दे दिया।
बारहवीं सदी में जी रहे हैं, जब इस देश में राज था और जो कट्टरपंथी लोगों का बोलबाला था। आज ज़माना बदल गया, आज लोकतंत्र है। जहाँ धार्मिक स्वतंत्रता है वहाँ व्यक्ति की स्वतंत्रता भी है लोगों में। अब जो पर्दा कराएं, मुसलमान हमारी बहनें तो पर्दे में रहने नहीं चाहती हैं। हमें लगता है कि ये लोगों के मन में कट्टरता की भाव पैदा करके एक सामाजिक विद्वेष पैदा करना चाहते हैं। ये संकीर्ण विचारों वाले लोग हैं और जनता इनको तिरस्कार कर चुकी है।
दरअसल समाजवादी पार्टी के सांसद डॉक्टर शफीकुर्रहमान बर्क ने बुर्के में फैशन शो करने पर आपत्ति जताई थी। कहा था कि इन छात्राओं ने गलत किया है, उन पर कार्रवाई होनी चाहिए, उन्होंने इस्लाम के खिलाफ काम किया है।
जहाँ तक जमीयत उलमा का ताल्लुक़ है, उन्होंने सही एतराज़ किया और मैं भी मुझे भी एतराज़ है, चूँकि जहाँ तक लड़की मुस्लिम लड़कियों का ताल्लुक़ है तो इस्लाम में छोटा हो बड़ा हो, किसी कौम का हो किसी बिरादरी का हो, वो अगर मुसलमान है तो कानून सब पर बराबर लागू होता है।
बता दें कि Muzaffarnagar के फेमस श्रीराम कॉलेज में हाल ही में फैशन शो आयोजित किया गया था, जिसमें कॉलेज की छात्राओं ने Burqa पहनकर कैटवॉक किया था, जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल होते ही जमीयत उलेमा ने इसका विरोध करना शुरू कर दिया। उसके बाद से ये मामला बढ़ गया और अब इस पर सियासत इतनी बढ़ गई है कि नेताओं ने इसे चुनावी मुद्दा बनाकर एक दूसरे पर निशाना साधना शुरू कर दिया है।